हेलो दोस्तों, मैं rupashree और हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे Binjhia janjati के बारे में। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें। Binjhia janjati jharkhand में निवास करने वाली महत्वपूर्ण अल्पसंख्यक जनजाति है, अर्थात jharkhand में इनकी जनसंख्या बहुत ही कम है। यह जनजाति स्वयं को विंध्य निवासी मानते हैं क्योंकि इनके पूर्वज जो थे वो विंध्य घाटी के कोलानगरी के वासी थे, जिसके कारण इन ये अपने आप को विंध्य निवासी मानते हैं। राज्य के संथाल परगना क्षेत्र के साथ साथ खूंटी, सिमडेगा और रांची जिले में यह जनजाति निवास करती है। jharkhand राज्य में टोटल बत्तीस जनजाति है। बत्तीस जनजातियों में से साक्षरता की दृष्टि से इस जनजाति का जो स्थान है वो चौदहवें नंबर में है। Binjhia janjati द्रविड़ प्रजाति के माने जाते हैं और ये खुद को दूसरे जनजातियों की तुलना में श्रेष्ठ मानते हैं। बिझिया समाज में बहुविवाही होता है। बहुविवाही अर्थात एक से ज़्यादा विवाह करते हैं। इनके कुछ प्रमुख गोत्र है नाग, काशी, दादुल, भैरव, कश्यप, कौशिक और अग्निहोत्री। बिझिया जनजाति स्वयं को हिंदू राजपूत कहते हैं और ये विंध्यवासिनी देवी की पूजा करते हैं। इनका धार्मिक प्रधान या पुरोहित जो होता है वो ब्राह्मण और बैगा दोनों ही होता है। बिझिया जनजाति लोगों का आर्थिक जीवन जो है वो कृषि और मजदूरी पर आधारित होता है। इसके अलावा ये वन से फल फूल कंदमूल एकत्रित करते हैं, मछली पकड़ते हैं, टोकरी बनाते हैं, रस्सी आदि बनाते हैं। हर एक बिझिया परिवार के घर के आसपास कृषि योग्य भूमि होता है जहाँ पे ये खेती करते हैं। बिझिया समाज में वधु मूल्य देने की परंपरा है। इस परंपरा को डाली कटारी कहा जाता है। जब लड़का का पिता मीडिएटर के साथ लड़की के घर जाता है तो उसको घर खुंदी कहा जाता है। और इनके मध्य आयोजित विवाह, गुलेची विवाह, गोलट विवाह, ढुकू विवाह, ये सब विवाह के प्रकार प्रचलित है। बिझिया समुदाय के लोगों द्वारा मनाए जाने वाले प्रमुख पर्व त्योहार है सरहुल, सोहराई, कर्मा, दशहरा और कार्तिक पूर्णिमा। बिझिया लोगों की अपनी जाति पंचायत होती है। मादी और गद्दी इनके जनजातीय पंचायत का प्रधान होता है। बिझिया समाज में अगर कोई गो मांस खाता है तो दंड स्वरूप उसको जाति से बहिष्कृत कर दिया जाता है। तो दोस्तों, Binjhia janjati के बारे में इतने ही। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और चैनल से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा के रख लें। Thank you.